ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ कि संसद 19 दिन चलनी थी लेकिन 17 दिन ही चल पाई, क्योंकि देश के विपक्ष ने संसद को चलने ही नहीं देना है। लेकिन संसद की मर्यादा को तार-तार किया गया, जहां एक तरफ संसद में लगा हुआ सुरक्षा के लिए शीशा था उसको तोड़ा गया, मेज पर चढ़कर वो रजिस्टर फेंके, वहीं मंत्री के हाथ से लेकर कागज फाड़ दिया गया और धक्का मुक्की इस कदर की गई कि दो मार्शलों को चोट आई है। गंभीर चोट लगने के कारण वो मार्शल हॉस्पिटल में भर्ती हुए हैं। उपसभापति जो है वो आंखों में आंसू तक ले आए वेंकैया नायडू। लेकिन विपक्ष के नेताओं पर ना तो किसी के आंसू का असर है, ना किसी टैक्स पेयर के बर्बाद हुए पैसे की चिंता है। सवाल ये उठता है कि ये जितना हंगामा हुआ है ये क्या पहले से स्क्रिप्ट लिखी हुई थी? जी हां, ये सांसद अपराधी किस तरह के लोग चुन करके आ जाते हैं, इनसे कैसी उम्मीद करोगे कि यहां चुपचाप बैठकर शांति से ये बात सुनेंगे, ये देश के कानून पर पॉजिटिव चर्चा करेंगे? नहीं करेंगे। यदि वो तमीज से पेश नहीं आते, यदि वो सदन में गरिमाओं का ख्याल नहीं रखते, तो वो सरकारी काम में बाधा माना जाए और उसके कारण उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हो। नमस्कार, मैं हूं PawanTyagi। देश की संसद को विपक्ष ने शर्मसार किया है और ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ कि संसद 19 दिन चलनी थी लेकिन 17 दिन ही चल पाई। दो दिन पहले सत्र को खत्म करना पड़ा क्योंकि देश के विपक्ष ने संसद को चलने ही नहीं देना है ऐसा तय कर लिया था। लेकिन संसद की मर्यादा को तार-तार किया गया, जहां एक तरफ संसद में लगा हुआ सुरक्षा के लिए शीशा था उसको तोड़ा गया, मेज पर चढ़कर वो रजिस्टर फेंके, वहीं मंत्री के हाथ से लेकर कागज फाड़ दिया गया और धक्का मुक्की इस कदर की गई कि दो मार्शलों को चोट आई है। गंभीर चोट लगने के कारण वो मार्शल हॉस्पिटल में भर्ती हुए हैं। वहीं आपको बताएं, Rajya Sabha की सिक्योरिटी ने दो Rajya Sabha सांसदों को बाकायदा नाम दर्ज उनके रिपोर्ट लिखाई है, जिसमें अनिल देसाई और ई करीम है। ई करीम पर आरोप है कि उन्होंने मार्शल को गले से पकड़ा और गला इतनी जोर से दबाया कि उनको यहां चोट लगी है। इसके कारण ये दो सांसदों के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज हुई है। अब ये एक बड़ी कार्रवाई है। पूरे देश में ये मांग उठ रही है कि जिस, जिस तरह से सदन में विपक्ष ने किया, ये टैक्स पेयर के करोड़ों रुपए का ये नुकसान है, क्योंकि संसद में कानून पास करने के लिए, देश के विकास के लिए विपक्ष को भेजा जाता है। जो लोग ये हल्ला कर रहे हैं, कानून तोड़ रहे हैं और वहां गुंडों जैसा व्यवहार कर रहे हैं, इनके इस व्यवहार के कारण पूरा देश शर्मसार है। ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। निश्चित रूप से जिस तरह से शाहीन बाग को Modi जी ने प्रयोगशाला बताया था, ठीक अब विपक्षी दल की संसद जो है ये प्रयोगशाला हो गई कि दो दिन पहले सदन चलने के दो दिन पहले कोई फर्जी मुद्दा लाओ, फिर उस पर हल्ला करो और हल्ला हंगामा करके देश का अरबों रुपया बर्बाद करो और संसद को ना चलने दो, ताकि चुनी हुई सरकार देश के मुद्दों पर ना तो चर्चा कर सके, ना नए कानून बना सके, ना बिल पास कर सके, ना देश की विकास के मुद्दों पर चर्चा हो और ना कोरोना काल की तीसरी आने वाली लहर पर कोई बात हो। जो देश का विपक्ष है उन्होंने संसद के अंदर अब तक के इतिहास में सबसे ज्यादा बदतमीजी की है। बिल बुक ऊपर फेंक दी गई, कांच तोड़ा गया, मंत्री के हाथ से पर्चे उठा करके फाड़ दिए गए, जिस पर आपको बताएं हमारे उपसभापति जो है वो आंखों में आंसू तक ले आए वेंकैया नायडू। लेकिन विपक्ष के नेताओं पर ना तो किसी के आंसू का असर है, ना किसी टैक्स पेयर के बर्बाद हुए पैसे की चिंता है, ना उनको देश के विकास में बने हुए बाधा की चिंता है। इस पर आपको बताएं विपक्ष की ही नेता हैं बहन मायावती, उन्होंने कहा है कि मेरे आज तक के कैरियर में मैंने इस तरह की बदतमीजी कभी नहीं देखी जैसी इस बार हुई है। मर्यादाओं को तोड़ा गया है, लोग बेंच पे खड़े हो गए, मार्शलों के साथ मारपीट की गई, जिसमें अब विपक्ष यानी Congress महिला सांसदों के पीछे छुपकर महिलाओं के नाम पर वो एक सहानुभूति बटोरने की कोशिश में है। जबकि आपको बताएं सरकार के सात मंत्रियों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें विपक्ष के नेता पीयूष गोयल ने बाकायदा ये बोला कि गलती विपक्ष की और घेर रहे हैं वो सरकार को। जो काम इस बार विपक्ष ने किया कि उन्होंने जो बुक है उसको फेंक कर मारा, जो जिसमें कि शेड्यूल लिखा हुआ है, और कांच तोड़ा गया, रूल बुक जो फेंकी है वो बाकायदा बिल्कुल ए, उन्होंने कहा यह कातिलाना हमला है कि उसको मारा इसलिए गया ताकि चोट लग जाए पक्ष के किसी भी आदमी को, और रूल बुक के अलावा कांच तोड़ा गया। और जब मार्शल बाहर से बुलाए गए तो यह कह दिया गया विपक्ष के द्वारा कि हमारे ऊपर हमला हुआ। सवाल यह उठता है कि यह जितना हंगामा हुआ है यह क्या पहले से स्क्रिप्ट लिखी हुई थी? जी हां, क्योंकि दो दिन पहले Pegasus नाम का भूत आता है और यह विपक्ष उस मुद्दे को लेकर पहली बार नहीं है, जब से Modi सरकार आई है यह विपक्ष सारा इकट्ठा होता है और Congress की देखरेख में जिस राहुल गांधी को ये पप्पू बोलते हैं वो राहुल गांधी कितना शातिराना दिमाग रखता है, आज ये समझने की जरूरत है Modi जी और इनकी सारे दलों को कि जिसको आप ये सोचते हो कि उस आदमी में कोई समझ नहीं है, वो दल तो बहुत हल्का है। आज भी देख लो कि Congress ही कमांड कर रही है। अगर आप इसी तरह बेचारा बनकर विपक्ष की चाल में आते रहे तो आप इसी तरह देश का अरबों रुपया टैक्स पेयर का बर्बाद करते रहेंगे, क्योंकि सरकार का काम है सरकार चलाना, सरकार की ज़िम्मेदारी है संसद चलाना। यदि विपक्ष हल्ला कर रहा है, यदि विपक्ष किसी विदेशी के इशारे पर फर्जी मुद्दे लाकर विपक्ष और सदन को नहीं चलने दे रहा है, तो उसका तो स्वार्थ समझ में आता है, क्योंकि वो सरकार ना चलाकर वो इस देश की विकास यात्रा को रोकना चाहता है। बात आती है, विपक्ष कह रहा है कि मार्शलों ने उनके ऊपर हमला किया है। मैं एक आम नागरिक हूँ, मैं पूछना चाहता हूँ इन विपक्षी नेताओं से, मैंने टैक्स दिया, मेरे टैक्स के पैसे से आप संसद में वहाँ कानून बनाने के लिए भेजा गया है, जिस पर आपको बता दूँ कि प्रति मिनट में 2.5 यानी ढाई लाख रुपया खर्च होता है, ढाई लाख रुपया खर्च होता है। और इस बार जो हल्ला गुल्ला विपक्ष ने किया है उसके कारण 216 करोड़ रुपए टैक्स पेयर का बर्बाद कर दिया इस विपक्ष ने। तो Modi जी, मेरा सवाल आपसे भी है कि यदि विपक्ष इसी तरह का व्यवहार करेगा, क्योंकि वो तो करेगा, वो कर रहा है, वो 2014 से लेकर आज तक कर रहा है, तो क्या इस देश में इसी तरह चलता रहेगा? विपक्ष बदतमीजी करेगा और देश में कोई कानून नहीं बनेगा, संसद के अंदर काम नहीं होगा। आज की डेट में आप बताऊँ, ओनली ओनली इस मानसून सत्र में जितना काम होना था उसका केवल 22% काम हुआ है। जी हां, ओनली 22% यानी 78% काम यहां ठप कर दिया गया। 19 दिन के बजाय 17 घंटे, 17 दिन केवल सदन चली, दो दिन पहले खत्म हो गया, केवल मात्र 28 घंटे काम हुआ। और इसके अलावा यहां आपको बताऊँ कि अभी तक 2016 में शीतकालीन सत्र था जहाँ 15% केवल काम हुआ। अब आप समझ लीजिए 2014 से लेकर अभी तक कोई एक मुद्दा आएगा उस पर यह विपक्ष हल्ला करेंगे, इसी तरह सदन में गैलरी में आ जाएँगे, शोर शराबा करेंगे। और इस बार तो मंत्रियों का इन्होंने परिचय तक नहीं होने दिया, ये मर्यादा दिखाती है। तो किससे उम्मीद कर रहे हो? ये सांसद अपराधी किस तरह के लोग चुन करके आ जाते हैं? चुनाव आयोग अगर इनकी जानकारी माँगता है तो कोई दल जानकारी नहीं देता, जिस पर सुप्रीम कोर्ट को टिप्पणी करनी पड़ती है कि आपने जानकारी क्यों नहीं दी। ये जब तक इस तरह के अपराधी चुनकर संसद में जाते रहेंगे तो एक अपराधी से आप क्या उम्मीद करोगे? मेरी इस बात पर आप देखना सांसद ऑब्जेक्शन करेंगे, आपने ऐसा क्यों कह दिया। लेकिन ये मैं नहीं कह रहा हूं, संसद कह रही है, हमारे देश की सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि अपराधी प्रवृत्ति के लोग अगर किसी पार्टी ने चुनकर उनको सांसद बनाया है, अपना सांसद कैंडिडेट बनाया है और वो चुन करके सदन में पहुंच गए हैं, तो ये इनसे कैसी उम्मीद करोगे कि यहां चुपचाप बैठकर शांति से ये बात सुनेंगे, ये देश के कानून पर पॉजिटिव चर्चा करेंगे? नहीं करेंगे, क्योंकि इनको कानून का पता नहीं है, इनको कोई शांति से लेना देना नहीं है, इनको कोई देश के विकास से कुछ लेना देना नहीं है। इनको केवल एक बात आती है, गुंडागर्दी करो, शोर मचाओ, हल्ला करो, मारपीट करो, इनको यही काम आता है और यही काम कर रहे हैं। आप सरकार में हैं, एक कानून बना दीजिए, आप फुल बहुमत में हैं, जीत के आए हुए हैं, कई कानून आपने पास किए, एक कानून पास कर दीजिए और जो आप पे भी लागू होगा और जो सब पे लागू होगा। संसद के अंदर, संसद के पूरे टाइम में जो शांति से बैठकर बहस ना करे, पॉजिटिव चुपचाप, उसके अलावा उसको उठाकर बाहर फेंक दिया जाए। जो हल्ला गुल्ला करे, जो सदन की गरिमा को तार तार करे, उसके ऊपर अनुशासनात्मक कार्रवाई कर कर उसको जेल में डालने का प्रावधान होना चाहिए। पूरे सत्र के दौरान उसको बाहर करो, उसकी एंट्री बैन होनी चाहिए, एक साल के लिए उसको निलंबित करना चाहिए। और जिस तरह से सरकारी काम में बाधा डालने के कारण एक आम आदमी को आप जेल में डाल देते हो, कानून बना रखा है, यदि कोई आदमी थाने में जाके हल्ला कर दे, यदि कोई आदमी सरकारी दफ्तर में हल्ला कर दे, तो अधिकारी उसके खिलाफ एफआईआर लिख देते हैं, सरकारी काम में बाधा पहुंचाई, फला फला धारा के तहत जेल में बंद। तो आम आदमी के लिए जेल है, ये सांसदों के लिए और विधायकों के लिए जेल क्यों नहीं है? जब तक इस देश में यह कानून नहीं बनेगा कि इस देश में जो भी विधायक हैं, जो भी सांसद हैं, यदि वो तमीज से पेश नहीं आते, यदि वो सदन में गरिमाओं का ख्याल नहीं रखते, तो वो सरकारी काम में बाधा माना जाए और उसके कारण उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हो। आज की डेट में लाइव टेलीकास्ट हो रहा है, वीडियोग्राफी हो रही है, ऑडियो भी कैच हो सकती है, इस तरह के कैमरे हैं, पूरे सबूत के साथ ये वीडियो ऑडियो का मामला कोर्ट में जाए, चाहे तो सदन अपने आप तय करे। और मैं एक और बात कह रहा हूं, जितना विपक्ष ने किया है इसकी सजा इनको मिलनी चाहिए, और इनकी सजा यह है कि ये पूरे कार्यकाल के लिए, पूरे एक साल के लिए इनको निलंबित करो। और जो ये बात कर रहे हैं कि महिलाओं के साथ मार्शल ने बदतमीजी की, मार्शल उल्टा घायल हुए हैं। और अगर किसी को खींचना और खींचकर पकड़कर सदन से बाहर फेंकना, इसको ये बदतमीजी कह रहे हैं, इसको ये हमला कह रहे हैं, तो ये हमला मार्शलों को बहुत पहले कर देना चाहिए था। जब सांसदों ने हल्ला किया, क्या देश के पास सेना पुलिस कम है? इन सबको उठाकर बाहर फेंको। ये जो संसद में बैठे हुए हैं, ये सांसद बनकर आए हैं जो आपके और हमारे पैसे से जीवन भर पेंशन पाते हैं, जीवन भर ऐशो आराम की जिंदगी जीते हैं। इनकी आपको बता दूं कि औसत संपत्ति ये 18 करोड़ है, 18 करोड़ ये औसत संपत्ति है सांसदों की देश के। इनको क्या फर्क पड़ता है? लेकिन ये देश का 2 अरब 90 करोड़ 25 लाख रुपया इस सत्र में बर्बाद किया है, इसके लिए विपक्ष जिम्मेदार है। लेकिन देश की सरकार को भी सोचना है कि ये जो विपक्ष इस तरह की साजिश कर रहा है, ये तो करता रहेगा, आगे भी करेगा। इसका रास्ता क्या है ये Modi जी आपको सोचना है। इसके लिए सख्त एक्शन लीजिए, सख्त फैसले लीजिए और जो ये सदन में हंगामा करने वाले हैं इनके खिलाफ आपराधिक धाराओं में केस दर्ज करिए और इनको सदन में बैन करिए, ताकि देश के विकास के मुद्दे संसद के अंदर चर्चा किए जा सकें, जिसके लिए ये सांसद बनाकर वहां भेजे गए हैं। जो काम विपक्ष ने नहीं किया उसके लिए इसको सजा दिलाना जरूरी है, वरना हर सत्र में इसी तरह फर्जी News लॉन्च करेंगे और ये हल्ला करेंगे, इनको रोक नहीं सकते। लेकिन आज देश में इस तरह का माहौल बनाने के लिए आप एक सर्वे कराइए और उसके आधार पर कार्रवाई होनी चाहिए, ना कि संसद की कोई कमेटी इस पर कार्रवाई करे। आम पब्लिक को पता होना चाहिए कि इस सत्र का सत्यानाश करने में देश के विपक्ष का कितना षड्यंत्र में हाथ है। वंदे मातरम।